जी स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 8 क्लास 6 का, ठीक है। तो चैप्टर नंबर 8 है हमारे पास Introduction टू अलजेब्रा, ठीक है। तो आज हम चैप्टर नंबर 8 का Introduction करेंगे, तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। तो Introduction में है सबसे पहले हमारे पास Introduction टू अलजेब्रा, तो उसमें सबसे पहले हमारे पास है सेंटेंस, कि सेंटेंस क्या होता है हमारे पास, ठीक है। ये Introduction आपको इसलिए करवाया जाता है ताकि आप आगे जो चैप्टर्स है उसमें जो एक्सरसाइज हैं वो जब उनको सॉल्व करें तो वो आपके लिए इजी हो जाए, ठीक है, आपको कोई मुश्किल पेश ना आए। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले Introduction का पता होना ज़रूरी है ताकि आपको समझ हो कि आपने आगे इसमें इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास सेंटेंस, सेंटेंस क्या होता है हमारे पास, तो सेंटेंस की डेफिनेशन है a group of words, a group of words that makes a complete sense is called sentence। ठीक है, कि सेंटेंस की डेफिनेशन क्या है हमारे पास, कि a group of words that makes a complete sense is called sentence। के <clears throat> लफ्ज़ों का ऐसा मजमुआ, ऐसा कलेक्शन जिसमें हमें पूरी तरह बात समझ में आ जाए उसको हम सेंटेंस बोलते हैं, ठीक है। तो इसकी एग्जांपल्स है हमारे पास, जैसे लेट सपोज math से रिलेटेड एग्जांपल ले लेते हैं कि 4 is less than 5, ठीक है, कि 4 जो है वो 5 से छोटा है। अब ये वर्ड्स लिखे हुए हैं, ठीक है, और इसमें जो कंप्लीट सेंस हमें समझ भी आ रही है कि 4 जो है वो 5 से छोटा है, इस सेंटेंस में वो ये कहना चाह रहा है, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे ये एक सेंटेंस है, ठीक है। तो इसी तरह एक और एग्जांपल देख लें इसकी, काउस गिव मिल्क, कि जो गायें हैं वो दूध देती हैं, ठीक है। तो ये वर्ड्स हैं, ठीक है, तो इनका मजमुआ है और इससे हमें बात भी पूरी तरह से समझ आ रही है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं कि ये एक सेंटेंस है हमारे पास, ठीक है। तो ये आपने सेंटेंस के बारे में पढ़ा। तो अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इसका स्टेटमेंट। जी स्टूडेंट्स, आ गया हमारे पास स्टेटमेंट। स्टेटमेंट कि स्टेटमेंट क्या होती है, ठीक है। तो स्टेटमेंट की डेफिनेशन है हमारे पास a group of sentence. Statement जो है वो हमारे पास है A statement is a sentence that may be true or false. ये हमारे पास है जी स्टेटमेंट की डेफिनेशन कि एक स्टेटमेंट is a sentence, ये भी एक हमारे पास सेंटेंस होता है, जुमला होता है, that may be true और फॉल्स, जो कि सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, ठीक है। तो इसकी एग्जांपल्स है हमारे पास, जैसे, जैसे लेट सपोज मैं आपसे कहता हूँ कि एप्पल, एप्पल जो है वो सेब है, is fruit, ठीक है, कि जो सेब है ये फल है, ठीक है, तो ये ट्रू है, ठीक है, यानी ये सही है। अगर मैं कहता हूँ कि एप्पल जो है, apple is a vegetable, vegetable, तो अब ये जो स्टेटमेंट है ये क्या होगी, ट्रू होगी या फॉल्स होगी? अब जो सेब है वो तो वेजिटेबल नहीं है, ठीक है, तो ये जो स्टेटमेंट होगी इसको बोलेंगे फॉल्स, ठीक है, कि ये हमारे पास जो है ये फॉल्स स्टेटमेंट है। तो इसी तरह इसकी math से रिलेटेड एग्जांपल्स देखते हैं। Let suppose हमारे पास अगर है टू प्लस थ्री, ठीक है, अगर इनको ऐड किया जाए तो आपके पास क्या आंसर आता है, फाइव, ठीक है, तो ये आंसर आपका करेक्ट है, तो इसको क्या बोलेंगे, ये स्टेटमेंट क्या है, ट्रू, ठीक है। अगर यही स्टेटमेंट इस तरह हो जाए two plus three equal to six, ठीक है, तो यानी टू और थ्री को ऐड करें तो सिक्स आता है, हालांकि ऐसा नहीं है, तो इस स्टेटमेंट को क्या बोलते हैं, फॉल्स, ठीक है। ये था हमारी स्टेटमेंट कि ये, ये भी एक सेंटेंस होता है जो कि बताता है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपने अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर लिया होगा। तो अब हम करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा ओपन स्टेटमेंट। जी स्टूडेंट्स, आगे मैंने ये सारे लिखे हैं जो जो हमने इस टॉपिक में पढ़ने हैं, ठीक है, इस चैप्टर में पढ़ने हैं, वो ये टॉपिक्स हैं हमारे पास। तो इनको आपने समझना लाजमी है ताकि आपके लिए एक्सरसाइज करनी ईजी हो जाए, ठीक है। तो ओपन स्टेटमेंट से पहले हमने स्टेटमेंट की, ठीक है, जो कि आपने समझी। अब है आपके पास ओपन स्टेटमेंट के ओपन स्टेटमेंट क्या होती है। तो ओपन स्टेटमेंट जो होती है वो हमारे पास ये है कि ऐसी स्टेटमेंट जिसमें आपको <clears throat> पता लगाना मुश्किल हो जाए, यानी हल करना आपके लिए मुश्किल हो जाए, उसको हम ओपन स्टेटमेंट बोलते हैं। जैसे कि इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ ओपन स्टेटमेंट की।
एग्जाम्पल है हमारे पास two multiply this equal to sixteen, ठीक है। अब ये एक ओपन स्टेटमेंट की फॉर्म में है, ठीक है। अब two multiply by empty box equal to sixteen, अब इसमें आपने कुछ ऐसा वर्ड लिखना है कि जिसको सॉल्व करें तो आंसर क्या है, सिक्सटीन। अब ये एक स्टेटमेंट तो है लेकिन इसके लिए आपको हल करना पड़ना है, थोड़ी मुश्किल हो रही है, ठीक है। तो इस तरह की जो स्टेटमेंट होती है इसको बोलते हैं ओपन स्टेटमेंट। अब देखिए टू को किससे मल्टीप्लाई करें कि सिक्सटीन आए, तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि टू को एट से मल्टीप्लाई करें तभी सिक्सटीन आता है, ठीक है। तो इधर आप एट लिखेंगे, तो इस तरह आपको जो सोच के थोड़ा टाइम लेके होगा उसको हम बोलेंगे ओपन स्टेटमेंट, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारे पास वेरिएबल, के वेरिएबल क्या होता है, ठीक है। Let suppose आपके पास एक ये इक्वेशन है x plus five equal to seven, ठीक है। अब ये जो नंबर्स हैं आपके पास गिनती वाले, ठीक है, ये तो कांस्टेंट है, तो ये जो x है आपके पास जिसकी आपने वैल्यू फाइंड आउट करनी है इसको बोलते हैं वेरिएबल। क्या बोलते हैं? वेरिएबल। ये जो x है आपके पास ये आपका वेरिएबल है, ठीक है। तो उसके बाद आ जाता है आपके पास कांस्टेंट। कांस्टेंट क्या होता है? कांस्टेंट मीन जो आपकी वैल्यू फिक्स हो, ठीक है। तो जैसे ये देखिए इसकी एग्जांपल है आपके पास कांस्टेंट की, कि अगर आपने x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है जिसमें चलो इसको ही ले लेते हैं x plus five equal to seven, ठीक है। X तो हो गया वेरिएबल, इसके अलावा जो नंबर्स हैं ये आपको दिए गए हैं, इनकी वैल्यूज चेंज नहीं हो सकती, ठीक है, ये आपके पास कांस्टेंट रहते हैं। तो ये जो फाइव है और सेवन है, ये आपके पास जो दो नंबर्स हैं इनको बोलते हैं कांस्टेंट, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास कोफिशिएंट, के कोफिशिएंट क्या होता है? तो कोफिशिएंट के लिए जो वेरिएबल होता है उसके साथ जो नंबर होता है उसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट, ठीक है। तो वेरिए इसकी मिसाल है ऐसे, जैसे ये आपने क्वेश्चन ली थी जो एक्स, एक्स हो जिसमें ए बी सी के वर्ड हो उसको हम वेरिएबल बोलते हैं, ठीक है। तो उसको हम वेरिएबल बोलते हैं। जैसे let's suppose इसकी एग्जांपल है two x plus three equal to zero कर लो, ठीक है। अब ये तो हो गया ना एक्स वेरिएबल, ठीक है, और ये जो थ्री है ये तो हो गया कांस्टेंट। अब ये जो वेरिएबल के साथ नंबर है जो कि टू है इसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट है ये एक्स का। किसका कोफिशिएंट ये है?
एक्स, एक्स का। इस तरह अगर एक और एग्जांपल्स है two y plus five equal to zero. अब ये जो फाइव है ये तो हो गया कांस्टेंट, ठीक है, और वाई हो गया आपके पास वेरिएबल, तो वाई के साथ जो नंबर है इसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट। और ये कोफिशिएंट किसका है? अब ये कोफिशिएंट वाई का है, इधर कोफिशिएंट एक्स का था, ठीक है। तो ये वाला जो नंबर है जो वेरिएबल के साथ होता है उसको बोलते हैं कोफिशिएंट, ठीक है, ये कोफिशिएंट है। उसके बाद है हमारे पास अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, कि अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होती है। तो इसकी मिसाल है हमारे पास, जैसे देखें एक ऐसी क्वेश्चन जिसमें दो वेरिएबल्स आए या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स हों उसको बोलते हैं अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। जैसे let suppose three x plus four y plus three z, ठीक है, ये आपके पास एक इक्वेशन है, इक्वल टू चाहे ज़ीरो कर लें आप, ये आपके पास इक्वेशन है। अब इसमें देखें कितने वेरिएबल्स आ रहे हैं आपके पास, एक एक्स है, एक वाई है, एक जेड है, तीन वेरिएबल्स आ रहे हैं, ठीक है। दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स हों उसको बोलते हैं अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ठीक है। अब ये कौन सा एक्सप्रेशन आपको जाहिर कर रहा है, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, ठीक है, जिसमें दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स हों उसको बोलते हैं अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। उसके बाद है टर्म्स, के टर्म्स क्या होती है आपके पास, ठीक है। तो टर्म्स सिंपल आपके पास इसकी एग्जांपल है, इसी को ही ले लें चाहे। अब देखें ये आपके पास कितनी वैल्यूज थी, एक थी थ्री एक्स, फोर वाई और थ्री जेड, ठीक है, एक ये, एक ये, एक ये, तीन होगी। तो इन तीन चीज़ों को हम बोलते हैं टर्म्स। क्या बोलते हैं? टर्म्स। के ये आपकी क्या है टर्म्स, जिसमें ये थ्री एक्स ये एक टर्म है, फिर उसके बाद फोर वाई ये टर्म है, और फिर थ्री जेड ये एक टर्म है। इस तरह थ्री एक्स, फोर वाई और थ्री जेड, ये जो है इसको हम क्या बोलते हैं टर्म्स, ठीक है। ये आपके पास क्या है, इसकी टर्म्स है। उसके बाद है लाइक टर्म्स, के लाइक टर्म्स क्या होती है, लाइक होता है एक जैसा, ठीक है। तो लाइक टर्म्स की आपके पास एग्जांपल्स है, ठीक है, जैसे two x plus three x plus seven x equal to zero हो जाता है। अब देखें इसमें जो वेरिएबल है, लाइक टर्म्स में आपने ये चीज़ याद रखनी है, जिसमें एक ही वेरिएबल यूज़ हो उसको बोलते हैं लाइक टर्म्स, ठीक है। अब ये देखें एक्स वेरिएबल है तो आगे भी एक्स ही वेरिएबल है, तो आगे भी एक्स ही है, ठीक है। तो एक जैसा वेरिएबल आ रहा है तो इसको हम बोलेंगे लाइक टर्म्स, ठीक है। और इसको सॉल्व करने से भी एक ही वेरिएबल आए, ठीक है। जैसे ये देखें two x plus three x plus seven x कितने हो गए, टू एक्स थ्री फाइव और सेवन ट्वेल्व एक्स, ठीक है। तो ये तीनों किसके आंसर आए हैं, एक्स के ही, ठीक है। तो इसको बोलते हैं लाइक टर्म्स के एक जैसी टर्म्स। उसके बाद है अनलाइक टर्म्स। अनलाइक मीन जिसको जो एक जैसी ना हो, यानी इसका उलट हो। तो अनलाइक की एग्जांपल्स है आपके पास अनलाइक टर्म्स की, जिसमें आपके पास वेरिएबल चेंज हो, ठीक है। इसमें तो आपके पास सेम वेरिएबल थे ना, एक्स एक्स और एक्स, और अनलाइक में आपके पास चेंज होते हैं, जैसे three x plus five y plus seven z, ठीक है। अब देखिए इसमें वेरिएबल एक्स आ रहा है, इसमें वाई आ रहा है, इसमें जेड आ रहा है, और हम इसको ऐड नहीं कर सकते, ठीक है। किसी चीज़ को ऐड करने के लिए उनके वेरिएबल्स का होना सेम होना ज़रूरी है। जैसे इधर वेरिएबल सेम थे ना हमारे पास, तो हमने इसको ऐड कर दिया, तो इसको हम लाइक टर्म्स बोलते हैं। अब इसमें वेरिएबल चेंज है तो हम इसको ऐड भी नहीं कर सकते, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे अनलाइक टर्म्स। ये एक अनलाइक टर्म्स है। उसके बाद है लास्ट वन इज इवेल्युएशन, ठीक है, कि इवेल्युएशन मीन कीमत फाइंड आउट करना, ठीक है। लेट सपोज अगर आपसे कहा जाता है कि इवेल्युएशन में कि आपको दो चीज़ों की कीमत दे दी जाती है कि ए की आपके पास ये है टू और बी की आपके पास है फोर, ठीक है, और आपसे कहा जाता है कि आप ए प्लस बी की वैल्यू फाइंड आउट करें, यानी ए प्लस बी को आप इवेल्युएशन करें। तो आप कैसे करेंगे, ए की उसने आपको गिवन दी होगी वैल्यू टू है, तो ए की जगह आप टू लिखेंगे, प्लस बी की वैल्यू फोर दी है तो बी की जगह फोर, ठीक है, इक्वल टू, अब टू प्लस फोर सिक्स, तो ए प्लस बी की इवेल्युएशन क्या हुई हमारे पास सिक्स, ठीक है। तो इवेल्युएशन को इससे <clears throat> इसको बोलते हैं इवेल्युएशन, ठीक है। ये सारी की सारी उम्मीद करता हूँ कि आपने ये अच्छे से अंडरस्टैंड कर ली होंगी। तो ये था हमारा आज का इस चैप्टर नंबर एट का Introduction. उम्मीद करता हूँ कि आपने अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर लिया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसकी एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे एट पॉइंट वन। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।